जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से aim with ROHIT CHAUHAN channel में स्वागत है। दोस्तों आज Ctet के टॉप 500 पर्यावरण के जो कि सुपर फास्ट तरीके से होंगे, इसको आप अवश्य देखिएगा, महत्वपूर्ण बिंदुओं के साथ में है फ्रेंड्स। ठीक है, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड्स हमारी पीडीएफ फाइल को प्राप्त करने के लिए हमारे जो टेलीग्राम चैनल डिस्क्रिप्शन पे ऑलरेडी प्रोवाइडेड है, इसको आप जाइए और वहाँ पर आपको पीडीएफ फाइल प्राप्त हो जाएगी। ठीक है, और अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा एंड आल्सो सब्सक्राइब कीजिएगा, तभी आपको ये वीडियो मिल पाएगी। ठीक है, और हमारा जो बेल आइकन है इसको आप ऑन कीजिएगा, ठीक है, तभी आपको ये वीडियो प्राप्त हो पाएगी और लेटेस्ट से लेटेस्ट इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइडेड होगी। हमारे डिस्क्रिप्शन पे Ctet, UPTET की और भी कई सारी वीडियोस पड़ी हुई हैं, इनको आप जाइए और कमेंट अवश्य कीजिएगा, बताइएगा कि हमारी वीडियोस कैसी लगी हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो स्टार्ट करते हैं।
CTET revision notes top 500 पर्यावरण महत्वपूर्ण बिंदुओं के साथ। सबसे पहले बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, भारत की प्रथम वन नीति का निर्माण कब हुआ? 1894 में हुआ। गिद्ध संरक्षण परियोजना पर प्रारंभ कब किया गया? 2006 में किया गया। गौंड संरक्षण परियोजना कब शुरू की गई? 1987 में की गई। कछुआ संरक्षण परियोजना की शुरुआत 1975 में की गई थी। बाघ संरक्षण परियोजना प्रारंभ कब हुई थी? 1973 में हुई थी, 1973 में हुई थी। ठीक है, उसके बाद कहते हैं किस वृक्ष को पर्यावरण संकट माना जाता है? जी हाँ, आपका आंसर होगा यूकेलिप्टस। यूकेलिप्टस जो है वो पर्यावरण के लिए संकट माना गया है। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं चालबाज किस प्रकार के वन पाए जाते हैं, है ना, यह कहते हैं विषुवतीय वर्षा वन। ठीक है, बात कर लेते हैं केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? मरु मतलब कि रेगिस्तान, जो कि जोधपुर के, जोधपुर में है, राजस्थान में है। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम कब बनाया गया? 1972 में बनाया गया, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। ठीक है, इसको आप अवश्य देखिएगा। आगे बात कर लेते हैं वन संरक्षण अधिनियम।
1990 में बनाया गया था। ठीक, पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम कब बनाया गया था? 1986 में बनाया गया था। ठीक, जल संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम कब बनाया गया था फ्रेंड्स? 1974 में बनाया गया था, 1974 में बनाया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बात कर लेते हैं, पर्यावरण की सुरक्षा मूल कर्तव्य है, इसका उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? संविधान के किस संशोधन के अंतर्गत में जोड़ा गया है? ये अनुच्छेद 51 में जोड़ा गया है। ठीक, बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है। ठीक, पर्यावरण की सुरक्षा क्या है? एक मूल कर्तव्य है, तो इसको बताया गया है अनुच्छेद 51 में बताया गया है, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा बताया गया है। बात कर लेते हैं भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ पर स्थित है? भोपाल में स्थित है। वन अनुसंधान संस्थान, जब वन की बात करते हैं, है ना, अनुसंधान, ठीक, तो ये आपका देहरादून में होगा। और अगर जब भारतीय वन बोल दिया जाए तो आपका वो भोपाल में होगा। ठीक है, तो देखिएगा, हैं। आगे बात कर लेते हैं, वर्षा वन अनुसंधान संस्थान जोराहट में है, जोरहाट में है। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, वियना समझौता 1985 में ओजोन परत के संबंधित में हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स, जो ये जो वीडियो बनाई गई है ये बहुत ज़्यादा स्पेशल है। ठीक है, इसको आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। ठीक है, I request you don't skip our video. ठीक, पूरा देखिएगा। आगे बात कर लेते हैं, क्योटो प्रोटोकॉल संधि किस वर्ष में लागू की गई थी? 2005 में की गई थी। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बात कर लेते हैं, पृथ्वी शिखर सम्मेलन कब आयोजित किया गया था? उन्नीस सौ बानवे में किया गया था, 1992 में किया गया था। ठीक, आगे बात कर लेते हैं, पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया गया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपका होगा रियो दी जेनेरियो में आयोजन किया गया था। फिर है 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाने की घोषणा किस सम्मेलन में की गई थी? जी हाँ, स्टॉकहोम सम्मेलन में की गई थी, 1972 में की गई थी। टाइगर मैन ऑफ इंडिया ये किसे कहते हैं? कैलाश सालखा जी को कहते हैं टाइगर मैन ऑफ इंडिया। ठीक है, point to be noted. Bharat में हरित क्रांति के जनक किसे कहते हैं? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जी को कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बात कर लेते हैं भारत के परिस्थिति के जनक, है ना, कौन थे? डॉक्टर रामदेव मिश्रा। अति इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको आप अवश्य देखिएगा। आगे बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? जी हाँ, 16 सितंबर को मनाया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? 15 सितंबर को मनाया जाता है। 3 मार्च को विश्व वन्य जीव दिवस मनाया जाता है, ठीक है, विश्व वन्य जीव दिवस 3 मार्च को मनाया जाता है। पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक। आगे बात कर लेते हैं, कोहरे की आड़ पाठ देखने में सहायक तरंग होती है, अवरक्त विकिरण कहते हैं। अम्ल वर्षा के लिए प्रमुख रूप से जिम्मेवार कौन है? कारखाने हैं, ठीक है। पार्थीनियम गाजर घास पराग के कारण कौन सा रोग होता है? चर्म रोग होता है, दमा होता है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, लाइकेन किस पर्यावरण प्रदूषण के सूचक माने जाते हैं? ये वायु प्रदूषण के सूचक माने जाते हैं। कौन? लाइकेन, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, भोपाल गैस त्रासदी किस गैस के रिसाव के कारण हुई थी? आपका आंसर होगा मिथाइल आइसोसाइनाइड, जो भोपाल गैस त्रासदी का वो कारण बना है, ठीक है। आगे बात कर बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, इटाई इटाई रोग किसके कारण होता है? ये कैडमियम के कारण होता है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए आगे बढ़ते हैं, कांग्रेस घास किस घास को कहा जाता है? ठीक, तो आपका आंसर होगा पार्थेनियम गाजर घास को ये कांग्रेस घास कहते हैं, ठीक है। अम्ल वर्षा के जल का पीएच मान कितना होता है? 4.2 से भी कम होता है। ब्लैक फुट नामक बीमारी का कारण क्या है? आर्सेनिक की अधिकता है। पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा नहीं बढ़ने देता है, ये प्रकाश संश्लेषण होता है, ठीक। सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका होती है जल चक्र में होती है। अंतरराष्ट्रीय पर्यावरण अब यह की शोध संस्थान कहाँ पर है? नागपुर में है। पृथ्वी के चारों ओर गैसों का समूह वायुमंडल कहते हैं, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, वायु क्या है? एक मिश्रण है। शुष्क हवा में नाइट्रोजन मात्रा कितनी होती है? 78% होती है, ठीक। शुष्क हवा में नाइट्रोजन मात्रा कितनी? 70। आगे बात कर लेते हैं, वातावरण में सर्वाधिक प्रतिशत उपस्थित होती है, क्या उपस्थित होती है? नाइट्रोजन, जो कि 78% होती है, ठीक है।
आगे बात कर लेते हैं, यदि पृथ्वी पर पाई जाने वाली वनस्पति समाप्त हो जाए तो किस गैस की कमी होती है? ऑक्सीजन। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बात कर लेते हैं यूएनईपी नैरोबी, विश्व मौसम विश्व मौसम विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है?
अनुकूल उपभोक्ता।
जिनेवा में है। उत्पादकों को चिन्हित करने के लिए सरकार ने आरंभ किया था इको मार्क। ठीक, झूम खेती होती है मेघालय में। शुष्क बर्फ किसका ठोस रूप कहलाता है? कार्बन डाइऑक्साइड का कहलाता है। किस जनपद में चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य है? चंदौली में। ठीक, गिर वन्य जीव अभ्यारण्य किस नदी, गिर वन्य जीव अभ्यारण्य किस वन्य वन्य जीव का संरक्षण करता है? ठीक है, शेर का करता है। ग्रीन मफलर ध्वनि प्रदूषण से है। किसी खाद्य श्रृंखला में शाकाहारी होते हैं प्राथमिक उपभोक्ता। पारिस्थितिक तंत्र के तत्वों को चक्रण को क्या कहते हैं? जैव भू रासायनिक चक्र। ठीक, अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? 16 सितंबर को मनाया जाता है। प्राकृतिक वन्य वनस्पति, प्राकृतिक वनस्पति मरुस्थलीय प्रदेशों में पाई जाती है कैक्टस। ठीक, टाइटन किस ग्रह का प्राकृतिक उपग्रह है? शनि का है। ध्रुव तारा, ध्रुव तारा कहा जाता है उत्तरी तारे को। फूलों की घाटी स्थित होती है उत्तराखंड में। ध्रुव तारा कहा जाता है उत्तरी तारे को। ठीक है, फूलों घाटी उत्तराखंड। सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? राजस्थान में है। पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का मुख्य स्रोत माना जाता है सूर्य प्रकाश। ठीक, सुनामी की उत्पत्ति किसके द्वारा होती है? समुद्र के भीतर उत्पन्न होने वाली भूकंप। ठीक, सबसे लंबा जीवित वृक्ष है सिंकोया। ठीक, रेड डाटा बुक संबंधित है विलुप्ति के संकटग्रस्त जीव जंतुओं से। सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? उष्णकटिबंधीय वर्षा वन से। शांत घाटी अवस्थित है केरल में। वेटलैंड दिवस 2 फरवरी को मनाया जाता है। आगे बात कर लेते हैं हरित ग्रह ग्रह प्रभाव का अर्थ वायुमंडल में ग्रीन हाउसों के घनीकरण के कारण वायुमंडल तापमान बढ़ जाता है। मतलब ग्रीन हाउस गैस क्या है, बढ़ने के कारण वायुमंडल तापमान बढ़ जाता है। ग्रीन हाउस गैस की संकल्पना जोसेफ फेरियर ने की थी। कार्बन डेटिंग दृष्टिकोण किस कब शुरुआत हुई थी? क्योटो प्रोटोकॉल से।
ठीक, सर्वाधिक भंगुर परिस्थिति तंत्र वैश्विक तापमान द्वारा सबसे प्रभावित होगा प्रभावित होगा। आर्थिक एवं ग्रीनलैंड हिम चादर। ओजोन परत की मुख्यतः अवस्थित रहती है, वो स्ट्रेटोस्फीयर है। ठीक है, वायुमंडल ओजोन परत पराबैंगनी किरणों से जीवन की रक्षा करता है। ठीक, आगे बात कर लेते हैं, वायुमंडल में ओजोन परत क्या है, जीवन की रक्षा करता है। ठीक है, भारत का सर्वप्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। दूध की शुद्धता को नापने के लिए लैक्टोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। वायुमंडल में ओजोन क्षेत्र का पता लगाने के लिए वह कहाँ पर स्थित है? अंटार्कटिका के ऊपर। वातावरण की वह परत जो रेडियो तरंगों को परावर्तित कहलाती है, आयन मंडल। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में।
और फ्रेंड्स, ऐसी ही वीडियो को प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। ठीक है, और जो बेल आइकन जो है उसको ऑन अवश्य रखिएगा ताकि आपको लेटेस्ट लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइडेड होती रहेगी। ठीक है, इसको आप कमेंट जरूर कीजिएगा ताकि वीडियोस कैसी बनी है। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।